Hello everyone, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं Rakesh Dahiya आज फिर आपके सामने एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक मानव बस्तियां लेकर आया हूं। इससे संबंधित ये video आपके सामने रखूंगा, बताऊंगा मानव बस्तियां क्या होती हैं, इसके प्रकार क्या होते हैं, बस्तियों को प्रभावित करने वाले कारक क्या होते हैं, इन सब के बारे में हम इस video में डिस्कशन करेंगे। Video को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मेरे चैनल का नाम excellence in geography with Rakesh Dahiya sir है और साथ ही video को लाइक और शेयर करना भी ना भूलें। कमेंट करें और बताएं कि आपको ये video कैसी लगी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक मानव बस्तियां। देखिए, मानव बस्ती क्या होती है? Human settlement. मानव जहाँ पर रहता है तो वो विभिन्न, देखो मानव कहाँ पर रहता है? घरों में रहता है, घर के अंदर रहता है। उन घरों के समूह को ही, संकुल को ही, घरों के संकुल को ही मानव बस्तियां कहा जाता है। साधारण शब्दों में आप कह सकते हैं घरों के समूह को मानव बस्तियां कहा जाता है। तो बस्तियां जो हैं वो दो प्रकार की होती हैं। साधारणतः कोई भी व्यक्ति या तो किसी गांव में रहेगा तो वो ग्रामीण बस्ती है, या फिर वो किसी नगर में रहेगा, नगरीय बस्ती है। देखिए आप अपने आसपास में देखिए, लोग या तो गांव में रह रहे हैं या नगरों में रह रहे हैं। तो इस आधार पर बस्तियां दो प्रकार की होती हैं, ग्रामीण बस्ती और नगरीय बस्ती। देखिए ये बस्ती का चित्र दिखाया हुआ है। अब बस्तियों के प्रकारों की बात करते हैं। बस्तियों के प्रकार, types of settlement. देखिए ग्रामीण बस्तियों के प्रकारों की बात करें हम तो ग्रामीण बस्तियां चार प्रकार की होती हैं और इन बस्तियों को प्रभावित करने वाले कुछ कारक होते हैं, कुछ फैक्टर्स होते हैं जो इन सेटलमेंट्स को प्रभावित करते हैं। तो वो क्या-क्या हैं? नंबर एक होता है आपके फिजिकल फैक्टर यानी भौतिक कारक। भौतिक कारक जैसे बहुत सारी बस्तियां ऐसी जगह पे बसाई जाती हैं जहां पर उसको भौतिक जो चीज़ें हैं वो आसानी से मिल जाए। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताऊं, राजस्थान के अंदर पानी एक ऐसा भौतिक तत्व है जिसकी वजह से जहां पर पानी मिलेगा वहीं पर बस्तियां बसाई जाएंगी। तो ये भौतिक लक्षण हो गए। भौतिक लक्षणों में आपकी भू आकृति हो सकती है, पहाड़ी क्षेत्रों में वहाँ पर ही बस्तियाँ बसती हैं जहाँ पर जो ना थोड़ा सा बस्ती बसाने का उनको सही सा जो है ना समतल सा इलाका मिल जाता है। ऐसी जगह पे ऊंचाई होगी है, जलवायु होगी है, जल की उपलब्धता होगी है, ये सारे भौतिक कारक हैं। ये किसी भी बस्ती को प्रभावित करने वाले महत्वपूर्ण भौतिक कारक हैं। नेक्स्ट है सांस्कृतिक और मानव जाति जातीय कारक। देखिए कल्चरल और एथनिक फैक्टर्स जो हैं वो भी किसी भी बस्ती को प्रभावित करते हैं। आमतौर पे आपने देखा होगा गांव में जो ऊंचे समुदाय के लोग हैं, अपर जो समुदाय के लोग हैं, वो बीच में मिलते हैं गांव के बीच, और जो आपके लोअर कास्ट के या उनके यहाँ पर सेवा करने वाले जो लोग, चाकरी करने वाले लोगों के घर हैं, वो हमेशा गांव से बाहर मिलते हैं। तो ये उनकी सांस्कृतिक या जातीय आधार पर जो है ना उनकी सेटलमेंट होती है, उनकी जो है ना बसावट होती है। नेक्स्ट है आपका थर्ड, सुरक्षा संबंधी कारक, डिफेंस फैक्टर। देखिए डिफेंस फैक्टर भी जो ना प्रभावित करते हैं, चोर या डकैतियाँ, उनसे जो है ना वो रक्षा करने के लिए, अपनी सुरक्षा करने के लिए बहुत सारी बस्तियों को इसी प्रकार देखिए, जैसे अगर हम देखें प्राचीन काल में गांव के अंदर जो है ना मंदिर होता था, आमतौर पे मंदिर बीच में होता था या जोड़ तालाब वगैरह बीच में होता था, या एक ऐसा खुला स्पेस होता जहाँ पर वो पशुओं को रखते थे और बाहर की तरफ जो है ना गाँव बस जाता था चारों तरफ उसके, ताकि जो ना उसकी रक्षा की जा सके। इसी प्रकार से आप जो है ना देखोगे मध्यकालीन में युग में जब कितने सारे जो ना दुर्ग किले बनाए गए हैं, वो सुरक्षा की दृष्टि से ही बनाए गए हैं। तो प्राचीन काल में बहुत सारे ऐसे ही जो दुर्ग किले बनाए गए। अगर आप राजस्थान में जाओगे तो आमेर का किला, चित्तौड़गढ़ का किला, कुंभलगढ़ का किला, ये ऐसे किले जो ये बनाए गए हैं, ये इनको बसाने का मुख्य कारण सुरक्षा था कि आने वाले जो आक्रमणकारी हैं, बाहर से आने वाले आक्रमणकारी, उनसे उनकी सुरक्षा की जा सके, रक्षा की जा सके। चलिए ग्रामीण बस्तियों के प्रकारों को देखते हैं। ग्रामीण बस्तियां कितने प्रकार की होती हैं। देखिए ग्रामीण बस्तियां साधारणतः चार प्रकार की होती हैं: गुच्छित, संकुलित अथवा केंद्रीकृत बस्तियां, जिनको क्लस्टर्ड सेटलमेंट कहा जाता है इंग्लिश में। दूसरी होती है अर्धगुच्छित अथवा विखंडित, इनको जो है सेमी क्लस्टर सेटलमेंट कहा जाता है। थर्ड होती हैं आपकी पल्लीकृत बस्तियां, जिनको आप पल्लीकृत बस्तियों को आप हेमलेटेड सेटलमेंट के नाम से जानते हैं। और फोर्थ होती हैं आपकी, फोर्थ है परीक्षित बस्तियां, डिस्पर्स सेटलमेंट, एकांकी बस्तियां भी कहा जाता है इस बस्तियों। देखिए एक एक की बात करते हैं। सबसे पहले है आपकी गुच्छित बस्तियां। देखिए गुच्छित बस्तियां कौन सी होती हैं? गुच्छित बस्तियां, ये देखिए पिक्चर को ध्यान से देखिए, गुच्छित बस्तियों का ये आपको जो ना पिक्चर दिखा रखी है गुच्छित बस्तियों की। देखो गुच्छित बस्तियां क्या होती हैं आपकी, आपने चाबियों का गुच्छा देखा होगा, चाबियों के गुच्छे में सारी चाबियां एक साथ इकट्ठी होती हैं। तो आमतौर पर ऐसी बस्ती जिसमें घर एक दूसरे से बिल्कुल सटे हुए होते हैं, बिल्कुल स्पेस नहीं होता, तो ऐसी बस्ती को जो बहुत बड़ी बस्ती और बिल्कुल जो ना एक दूसरे से घर सटे हुए हैं, ऐसी बस्ती को जो हम गुच्छित बस्ती कहते हैं। ऐसी बस्तियां आमतौर पे जलोढ़ मैदानों में, उपजाऊ जलोढ़ मैदानों में मिलती है। जैसे हमारा उत्तरी मैदान है, यहाँ पर मिलती है, उत्तरी पूर्वी राज्यों में इस प्रकार की बस्तियां मिलती हैं। ऐसी बस्तियां जो हैं मध्य भारत में भी पाई जाती हैं, मध्य भारत में भी कई इलाकों में इस प्रकार की बस्तियां देखने को मिलती हैं। देखिए ये बस्तियां आपको मध्य भारत में, बुंदेलखंड प्रदेश और नागालैंड में, राजस्थान में जल के अभाव के कारण से जो है ना यहाँ पर ज़्यादा सहंत बस्तियां नहीं पाई जाती। सहंत या जो है ना गुच्छित या जो है संकुलित या केंद्रीकृत, इन्हीं बस्तियों का नाम है। तो इस प्रकार की बस्तियां जिसमें घर एक दूसरे से बिल्कुल सटे हुए हैं, काफ़ी बड़ी बस्ती का आकार हो, ऐसी बस्ती को हम गुच्छित बस्ती कहते हैं। नेक्स्ट है आपकी अर्धगुच्छित बस्तियां, सेमी क्लस्टर्ड सेटलमेंट। देखिए सेमी क्लस्टर्ड, अब देखिए इस ये जो है किसी भी बस्ती के गुच्छित होने से पहले की अवस्था है, यानी गुच्छित होने से पहले जो अवस्था होती है उसे हम अर्धगुच्छित बस्ती कहते हैं। एक तरीके से कह सकते हैं कि इसका आकार गुच्छित बस्ती से छोटा होता है, आकार में जो है ये छोटी होती हैं। धीरे धीरे ये भी बस्ती बढ़कर जो ना बहुत सारे और मकान बन जाएंगे, तब ये फिर ये भी एक क्लस्टर सेटलमेंट हो जाएगी, यानी गुच्छित बस्ती बन जाएगी। तो ये आपकी अर्धगुच्छित बस्तियां हैं। तीसरे नंबर पर है आपकी पल्ली बस्तियां या पल्लीकृत बस्तियां, हैमलेटेड जो है सेटलमेंट। इसमें क्या होता है, देखिए इस प्रकार की बस्ती में ये आम तौर पे एक बहुत बड़ा विशाल गांव, आपने देखा होगा हमारे यहाँ पे हमने देखा कि गांव का जो है, गांव के अंदर ही भौतिक विभाजन हो जाता है या सांस्कृतिक रूप से विभाजन हो जाता है। आप देखिए गांव के अंदर आमतौर पे नाम तो एक ही गांव रहता है, लेकिन उसको कई सारे ठोड़ों में, पाने में या और दूसरे रूप से जो उनको ग्रुपों में बांट दिया जाता है। तो ये बस्ती, इसका नाम एक ही रहता है, जैसे कोई भी गांव है उस गांव का नाम एक रहेगा, लेकिन वो उसमें बटा होगा, ये ये जो ना ये पाना है, ये वो पाना है, ये तो इसको स्थानीय स्तर पर अलग अलग नामों से जाना जाता है। इसको पाना, पाड़ा, पाली, नंगला, ढाणी आदि नामों से जाना जाता है। इस प्रकार के जो आपको जो है गांव, इस प्रकार की जो बस्तियां आपको मध्य और निम्न गंगा के मैदानों में खूब मिलेंगी। छत्तीसगढ़ और हिमाचल के निचली घाटियों में भी इस प्रकार की बस्तियां काफ़ी मिलती हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हमारी चौथे नंबर पर जो है वो है आपकी प्रेक्षित बस्तियां, डिस्पर्स सेटलमेंट। देखिए ध्यान से देखिए पिक्चर को, इस पिक्चर में दिखाया गया कहीं कहीं मकान है, कहीं कहीं पर घर बने हुए हैं। तो इस प्रकार की बस्तियों में क्या होता है, देखिए ये नागालैंड के पहाड़ी क्षेत्रों की बस्तियां हैं। आमतौर पर इस तर, इस प्रकार की बस्तियां आपको पहाड़ी क्षेत्रों में मिलती हैं। इक्का दुक्का मकान कहीं बना हुआ है, इक्का दुक्का कहीं पर बना हुआ है। तो इस तरह की बस्तियों को एकांकी बस्तियां या प्रेक्षित बस्तियों के नाम से जाना जाता है। इस तरह की बस्तियां डिस्पर्स सेटलमेंट, ये आमतौर पे छोटी पहाड़ियों की ढालों पर आपको जो ना कहीं कहीं दिखाई देंगे। इस तरह की बस्तियां विशेष रूप से जो है ना ऐसे इलाकों में ही पाई जाती हैं जहां पर आ, सा, आ, जो है पहाड़ी इलाके हैं या ऐसे इलाके हैं जहाँ पर दुर्गम इलाके, जहाँ पर जो ना क्लाइमेट थोड़ा सा ऐसा होता है, ऐसी जगह पे जो हार्ड कंडीशन होती है वैसी जगह पे वहाँ पर ऐसी बस्तियाँ देखने को मिलती हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, बस्तियों के प्रकार हो गए। अब बस्तियों के प्रकार के बाद देखिए बता रखा कि बस्तियाँ, इस प्रकार की बस्तियाँ कहाँ मिलती है, मेघालय में, उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में, केरल के अनेक भागों में इस प्रकार की बस्तियाँ पाई जाती हैं। ये तो होगी आपकी ग्रामीण बस्तियाँ। नेक्स्ट बात करते हैं नगरीय बस्तियाँ। देखिए नगरीय बस्तियाँ कौन सी होती हैं, जो अगर हम गांव, ग्रामीण और नगरीय बस्तियों में डिफरेंस करने लग जाएं, अंतर करने लग जाएं, तो हम किस आधार पर उनको बता सकते हैं कि ये ग्रामीण बस्ती और ये नगरीय बस्ती है। तो मुख्य रूप से जो है वो तीन आधारों पर इसको अलग किया जा सकता है। एक तो पहला उसका आकार, ग्रामीण बस्तियों का आकार, उसकी जनसंख्या कम होती है, जबकि नगरीय बस्ती की जनसंख्या उसका आकार बड़ा होता है। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण होता है जिसके आधार पर किसी भी बस्ती को ग्रामीण और नगरीय जो ना घोषित किया जाता है, वो होता है व्यवसाय। ग्रामीण बस्तियों में मोर देन 75% यानी 75% से अधिक जो है जनसंख्या वो प्राथमिक क्रियाकलापों में लगी होती है। देखिए प्राथमिक क्रियाकलाप क्या होते हैं, कृषि करना प्राथमिक क्रियाकलाप है, मछली पालन प्राथमिक क्रियाकलाप है, खनन की गतिविधियां करना प्राथमिक क्रियाकलाप है, इसके अलावा वनों से विभिन्न प्रकार के उत्पाद इकट्ठा करना आपका प्राथमिक क्रियाकलाप है। यानी वो क्रियाकलाप जो सीधे प्रकृति से जुड़े हुए हैं, नेचर से जुड़े हुए हैं, उन क्रियाओं को करना, उन कार्यों को करना आपका प्राथमिक क्रियाकलाप कहलाता है। इसके विपरीत अगर हम बात करेंगे तो आपकी नगरीय बस्तियों में प्राथमिक क्रियाकलाप की बजाय यानी 75% से अधिक जनसंख्या गैर प्राथमिक क्रियाकलापों में लगी होती है। इट्स मीन्स वो द्वितीयक और तृतीयक क्रियाकलापों में लगी होती है, यानी कि आपकी सेकेंडरी और टर्सरी एक्टिविटीज में लगी होती है। देखिए सेकेंडरी एक्टिविटीज क्या होती हैं, कच्चे माल से निर्मित माल बनाना। जैसे हम चीनी उद्योग का एग्जाम्पल लें, चीनी उद्योग का कच्चा माल जो है ना कृषि से प्राप्त होता है, प्राथमिक क्रियाकलापों से, प्राथमिक क्रियाकलाप कृषि है, तो गन्ना वहाँ से प्राप्त होता है और गन्ने की प्रोसेसिंग करके उसे जो है उससे चीनी बना दी जाती है निर्मित माल में, यानी दूसरे रूप में परिवर्तित कर दिया जाता है। तो ये द्वितीय क्रियाकलाप होते हैं, इन्हें आप मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज कहते हैं। इनमें लगे हुए या टर्सरी एक्टिविटी यानी तृतीय क्रियाकलाप विभिन्न प्रकार की नौकरियां, आपकी सर्विसेज। तो इन इसमें क्या होता है, नगरों में ज़्यादातर जनसंख्या 75% से अधिक जनसंख्या गैर प्राथमिक क्रियाकलापों यानी द्वितीय और तृतीय क्रियाकलापों में लगी हुई होती है। और तीसरा जो है वो नगरों के वर्गीकरण का वो तीसरा जो क्राइटेरिया है वो है जनसंख्या घनत्व। आमतौर पे नगरीय बस्तियों में 400 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से ज़्यादा जनसंख्या घनत्व मिलता है। चलिए बात करते हैं आपका भारत में नगरों का विकास कब और कैसे हुआ, उसके इतिहास की तरफ देखते हैं। देखिए, भारत में नगर जो है ना बहुत प्राचीन काल से ही, अगर मैं बात करूं पाटलिपुत्र जो अशोक, राजा अशोक की मौर्य वंश के जो राजा थे उनकी राजधानी थी, ये 322 ईसा पूर्व जो है विश्व का सबसे बड़ा नगर होता था, जिसकी जनसंख्या उस समय पर अनुमानित 3 लाख के आसपास थी। तो भारत में नगरों को जो है तीन वर्गों में वर्गीकृत किया गया है। उनके विकास के विभिन्न युगों में उनका जो विकास हुआ उस आधार पर प्राचीन नगर, मध्यकालीन नगर और आधुनिक नगर। देखिए, प्राचीन नगर वो हैं जो आज से लगभग 2000 वर्ष पुराने हैं, उनको प्राचीन नगर कहा जाता है। जैसे प्रयाग, इलाहाबाद, पाटलिपुत्र जो आज पटना के नाम से जाना जाता है, मदुरई, ये ये बहुत पुराने हैं, 2000 वर्ष पूर्व इनका जो है ना विकास हुआ था। नेक्स्ट है आपका मध्यकालीन नगर। मध्यकालीन नगर ये वो नगर हैं जिनका इतिहास जो जिनका विकास छह सौ सैंतालीस ईसा पूर्व से 1707 ईस्वी के बीच में हुआ है। ये उस टाइम के राजे रजवाड़ों ने जो ना इन जो ना नगरों का विकास किया था, जैसे हैदराबाद, जयपुर, लखनऊ, आगरा, नागपुर, दिल्ली, ये इसी प्रकार के नगरों के उदाहरण हैं। नेक्स्ट आपके आधुनिक नगर यानी मॉडर्न टाउन, ये अंग्रेजों के भारत आने के बाद अंग्रेजों ने इनका विकास किया या अंग्रेजों के आने के बाद इनका जो है विकास हुआ, जैसे सूरत, दमन, गोवा, पांडिचेरी, ये इसी प्रकार के जो है आधुनिक नगरों के एग्जाम्पल हैं। इसके अलावा और भी कई सारे जो नगर हैं जो अंग्रेज़ों ने बसाए थे, जैसे बम्बई उस टाइम पे नाम था, आज इसको मुंबई के नाम से जाना जाता है। मद्रास, कलकत्ता, आज के अगर नाम देखें तो मद्रास को चेन्नई के नाम से जाना जाता है और कलकत्ता को कोलकाता के नाम से जाना जाता है। ये इनका विकास जो है अंग्रेज़ों के समय में हुआ था। नेक्स्ट देख लेते हैं हमारा, ये तो आपका जो है ना नगरों का विकास हो गया। अब जनसंख्या के आकार के आधार पर नगरों का वर्गीकरण कर लेते हैं। जनसंख्या के आकार के आधार पर, जनसंख्या के आकार के आधार पर नगरों को छह वर्गों में विभाजित किया गया है। देखिए कौन से छह नगर हैं, मैं आपको तालिका दिखा देता हूँ। तालिका में देखिए ये हैं आपके छह नगर, छह प्रकार के जनसंख्या के आकार के आधार पर जो है नगरों का वर्गीकरण छह। देखिए प्रथम वर्ग के नगर वो हैं जिनकी जनसंख्या एक लाख से ज़्यादा है। एक लाख से अधिक जनसंख्या के नगरों को प्रथम श्रेणी के या प्रथम वर्ग के नगर कहा जाता है। द्वितीय श्रेणी के या दूसरी श्रेणी के जो नगर हैं उनकी जनसंख्या पचास हज़ार से निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे होती है। तृतीय श्रेणी के जो नगर हैं उनकी जनसंख्या बीस हज़ार से उनचास हज़ार नौ सौ निन्यानवे होती है। और चौथी श्रेणी के जो नगर हैं उनकी जनसंख्या दस हज़ार से उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे होती है। पांचवी श्रेणी के जो या पंचम श्रेणी के जो नगर हैं उनकी जनसंख्या पाँच हज़ार से नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे के बीच होती है। और लास्ट जो छठा है वो वे नगर होते हैं जिनकी जनसंख्या पाँच हज़ार से कम है। देखिए, किसी भी बस्ती को नगरीय बस्ती घोषित कर दिया जाता है अगर उसकी जनसंख्या पाँच हज़ार से भी कम है तब भी, क्योंकि वो उस आधार पे होता है जो व्यावसायिक संरचना होती है, ज़्यादा लोग जो है द्वितीय और तृतीय क्रियाकलापों में लगे हों तो उस आधार पर उस बस्ती को नगरीय बस्ती घोषित कर दिया जाता है। जैसे वासना बोरसद भारत की ऐसी एक औद्योगिक बस्ती है जिसमें केवल 322 लोग रहते हैं और इसी वजह से वो वहाँ पर औद्योगिक बस्ती है, उद्योगों में काम करने वाले ज़्यादा लोग हैं या नौकरी पेशे में काम करने वाले हैं, तो द्वितीय और तृतीय क्रियाकलापों में ज़्यादा जनसंख्या के लगे होने के कारण से उसे नगरीय बस्ती घोषित कर दिया गया है। तो ये आपका जनसंख्या के आधार पर नगरों का वर्गीकरण हो गया। अब देखिए, एक लाख से अधिक के नगरों को जो है आमतौर पे कस्बे कहा जाता है या प्रथम वर्ग के नगर कहा जाता है। जब जनसंख्या 10 लाख से 50 लाख के बीच में होती है तो ऐसे नगरों को महानगर कहा जाता है। और जब किसी नगर की जनसंख्या 50 लाख से भी ज़्यादा हो जाती है तो उसे मेगा नगर या मेगा सिटी कहा जाता है। जैसे आपकी मुंबई, दिल्ली, ये मेगा सिटी के एग्जाम्पल हैं। कोलकाता आपका मेगा सिटी का एग्जाम्पल है। तो तब इसे जो है मेगा नगर या मेगा सिटी के नाम से जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं भारत में नगरीकरण। नगरीकरण क्या होता है? नगरीकरण जो है वो नगरों की जनसंख्या के बढ़ने की प्रक्रिया होती है। नगरीकरण नगरों में जनसंख्या प्रशासन संभाला जाता है। इट्स मीन्स आप कह सकते हो वहाँ पर सरकारी कार्यालय होते हैं, यानी आपकी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस होते हैं। चंडीगढ़, नई दिल्ली, भोपाल, शिलांग, गुवाहाटी, इम्फाल, श्रीनगर, गांधीनगर, जयपुर, चेन्नई। देखिए ये या तो दिल्ली जैसे देश की राजधानी है, भारत की राजधानी है। बाकी अगर आप देखोगे तो ये विभिन्न राज्यों की राजधानियां हैं। तो इस तरह के नगरों को आप प्रशासनिक नगर कहते हो। यहाँ पर सारे प्रशासनिक कार्यालय होते हैं। दूसरा आपके औद्योगिक नगर, इंडस्ट्रियल टाउन। देखिए मुंबई, सेलम, कोयम्बटूर, मोदीनगर, जमशेदपुर, हुगली, भिलाई, ये विभिन्न प्रकार के उद्योगों की वजह से फेमस हुए हैं। यहाँ पर बहुत सारी इंडस्ट्रीज लगी हुई हैं, बहुत सारी इंडस्ट्रियल यूनिट यहाँ पर लगी हुई हैं, जिसकी वजह से ये आपके औद्योगिक नगर विकसित हुए हैं। नेक्स्ट है आपका परिवहन नगर, ट्रांसपोर्ट टाउन इसको बोलते हैं। ये आमतौर पे वो नगर होते हैं जो किसी भी जो है ना ट्रांसपोर्ट के नोडीय बिंदु होते हैं, जैसे कांडला, कोची, विशाखापट्टनम, ये सारे जो ना पोर्ट हैं, सी पोर्ट हैं। यहाँ पर देश के विभिन्न आंतरिक भागों से जो ना विभिन्न प्रकार का सामान जो है ना लाया जाता है और फिर यहाँ से इन पतनों के माध्यम से, इन पोर्ट के माध्यम से शिपों में लाद कर जो है ना बड़े बड़े जहाज़ों में लाद कर एक देश से दूसरे देश में भेज दिया जाता है। इसी प्रकार से जो है आपके धुलिया, मुगलसराय, इटारसी, कटनी, ये भी आपके परिवहन नगरों के ही एग्जाम्पल हैं। मुगलसराय जैसे आपका एक जंक्शन है, यहाँ से विभिन्न दिशाओं में जो है रेलवे लाइन, रेलवे रूट निकलते हैं। जंक्शन वो होता है जहाँ से विभिन्न दिशाओं में, कई सारी दिशाओं में जो ना रेलवे लाइन निकलती हैं, यानी रेल रूट निकलते हैं, उसे आप जंक्शन कहते हो। वाणिज्यिक नगर यानी आपके जो कमर्शियल टाउन है, यानी विभिन्न प्रकार के जो ना वाणिज्यिक व्यापारिक गतिविधियों के लिए ये जो है ना फेमस हो जाते हैं। कोलकाता, सहारनपुर, सतना इसी प्रकार के नगरों के एग्जाम्पल हैं। खनन नगर, माइनिंग टाउन, ये नगर खनन की वजह से, यानी किसी भी प्रकार के खनिज का जो है ना यहाँ पर खनन होता है, यानी खनिजों को निकाला जाता है, उसकी वजह से ये फेमस हो जाते हैं। तो आपकी रानीगंज, झरिया, डिगबोई, अंकलेश्वर, सिंगरौली, ये इसी प्रकार के खनन नगरों के उदाहरण हैं। गैरिसन नगर या छावनी नगर, देखिए गैरिसन और छावनी यानी कैंट भी बोला जाता है इसको, आपके जो है ना गैरिसन टाउन, ये वो नगर हैं जो अंग्रेजों ने बसाए थे। जब भारत में अंग्रेज आए तो वो अपनी सेना को ट्रेन करने के लिए, उन्होंने अपनी सेना को जो है ट्रेनिंग देने के लिए, कहीं पर रहने के लिए कुछ नगरों को जो है ना विकसित किया था। वो वहाँ पर अपनी सेना को रखते थे, सेना का रख रखाव होता था, साथ में वहाँ पर जो है उनको ट्रेन किया जाता था, विभिन्न प्रकार के जो ना उनकी ट्रेनिंग करवाई जाती थी। तो अम्बाला, जालंधर, महू, बबीना, उधमपुर, ये इसी प्रकार के आपके गैरिसन या छावनी नगर हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं आपका जो आपका नेक्स्ट है आपका शैक्षिक और वो दूसरे कई सारे सांस्कृतिक और कल्चरल आपके जो ना टाउन रह गए हैं। ये देखिए आपका धार्मिक और सांस्कृतिक नगर, ये वो नगर हैं जो धर्म और संस्कृति के कारण से जो ना विकसित हुए हैं, रिलीजियस और कल्चरल टाउन। वाराणसी, मथुरा, अमृतसर, मदुरई, पुरी, अजमेर, पुष्कर, तिरुपति, कुरुक्षेत्र, हरिद्वार, उज्जैन, ये अपने धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व की वजह से जो ना फेमस हैं, इसलिए इनको धार्मिक और सांस्कृतिक नगर कहा जाता है। शैक्षिक नगर जो मुख्य रूप से शिक्षा के क्षेत्र में जो ना विकसित हो गए हैं, उनको शैक्षिक नगर यानी एजुकेशन टाउन, एजुकेशनल टाउन कहा जाता है। ये मुख्य रूप से आपके रुड़की, वाराणसी, अलीगढ़, पिलानी, इलाहाबाद, रोहतक, ये आपके इसी प्रकार के शैक्षिक नगर हैं। शिक्षा की वजह से ये जो है ना फेमस हुए हैं।
पर्यटन नगर, टूरिस्ट जो टाउन होते हैं आपके, यहाँ पर आमतौर पर बहुत सारे जो ना टूरिस्ट घूमने फिरने के लिए जाते हैं, पर्यटन के लिए जाते हैं। नैनीताल, मसूरी, शिमला, पंचमढ़ी, जोधपुर, जैसलमेर, ऊटी, माउंट आबू, ये इसी प्रकार के जो है ना पर्यटन नगर के एग्जाम्पल हैं। तो इस प्रकार से आपका ये नगरों का कुछ विशेष कार्यों के आधार पर वर्गीकरण किया गया है। इस चैप्टर में इतना ही। आपको ये मेरी video कैसी लगी? अगर ये मेरे को मेरी video आप लोगों को अच्छी लगी है तो इसे प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। इसको इसमें video पे कमेंट भी अवश्य करें और साथ के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों में शेयर करते रहें। और आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन जो बेल का जो आइकन है उसको प्रेस कीजिए, उसको दबाइए। इससे आपके पास लेटेस्ट video का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाएगा। Thank you everyone.